सुरया भारतिय सिनेमा की एक प्रसिद अभिनेत्री और गाईका थी, जिनका पूरा नाम सुरया जमाल शेक था। उनका जन्म 15 जून 1929 को गुजरात के लहोर, अब पाकिस्तान में में हुआ था। उन्हें हिंदी सिनेमा के स्वर्ण युग की सबसे प्रमुख और प्रतिभाशाली कलाकारों में से एक माना जाता है। प्रारंभिक जीवन और करियर की शुरुवात। सुरया का परिवारबाद में मुंबई, तब बंबई में बस गया, जहां उनकी शिक्षा हुई। उनकी कला और संगीत में रुची बच्चपन से ही थी। उन्हें पहली बार 1941 में निर्देशक नानुभाई वकील ने ताज महल फिल्म में अभिनय का मौका दिया। सफलता का सफर 1940 के दशक के अंत और 1950 के दशक की शुरुवात में सुरया का करियर शिक्षर पर था। 59, दास्तान 1950 और मिर्जा गालिब 1954 शामिल हैं। मिर्जा गालिब में उनकी भूमिका ने उन्हें बहुत सराहना दिलाई और इस फिल्म ने सर्वश्रेष्ट फिल्म का राष्ट्रिय पुरसकार भी जीता। संगीत करियर सुरया न केवल एक उतकरिष्ट अभिनेतरी थी, बलकि उनकी गाय की भी बहुत लोकप्रिय थी। उन्होंने अपने कई फिल्मों के गानों को खुद ही गाया, जिन में से कई गाने आज भी लोकप्रिय हैं। व्यक्तिगत जीवन सुरया का दिल तूटने वाला एक प्रसिद प्रेम संबंध अभिनेता देव आनंद के साथ था। हाला की परिवार की आपतियों और सामाजिक बाधाओं के कारण उनका यह रिष्टा शादी में तबदील नहीं हो सका। इसके बाद सुरया ने कभी शादी नहीं की और अकेले ही जीवन बिताया। अंतिम वर्ष और निधन सुरया ने 1963 के बाद फिल्मों से दूरी बना ली और 31 जनवरी 2004 को मुंबई में उनका निधन हो गया। वे अपने पीछे एक महान कला धरोहर छोड़ गई जिसने भारतिय सिनेमा को अमर बना दिया। सुरया का जीवन और करियर भारतिय सिनेमा के इतिहास में एक सुनरे अध्याय के रूप में हमेशा याद किया जाएगा।